और प्रक्रियाएं जैसे फीडिंग, मेंटिनेंस, हावेस्टिंग, प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, कोल्ड चेन, सेल, मार्केटिंग इत्यादी अलाउड होंगी. परंतु संस्थाओं के हेट्स की जिम्मेदारी होगी, कि वे सोशल डिस्टिंसिंग और प्रॉपर हाईजीनिक प्राक्टिस का अनुपालन सक्ती से करें. जिला अथॉरिटीज की जिम्मेदारी होगी, कि वे इन गाइडलाइन्स का स्ट्रिक्ट एंफॉर्स्मेंट सुनिश्चत करें. आज ग्रह मंत्राले ने स्टेट्स और यूटीज को पत्र लिखकर फिर से आगरह किया है कि डॉक्टर्स एवा मेडिकल स्टाफ को आवश्यक्ता अनुसार पुलिस सेक्यॉरिटी दे, अस्पतालों में जब वे स्क्रीनिंग हेतू जाते हैं और जहां पेशेंट्स क्वारं में हैं और हर लेवल पर मॉनिटर हो रही है इस संदर्व में आपको बताना चाहूंगी कि कई लोग आगे आ रहे हैं हमारे NCC और NSS के कडेट्स और सिविल डिफेंस के वालेंटियर्स भी इस मुहिम में आगे आए हैं कोविड-19 को फैलने से रोकने के लिए और इसमें पुलिस बल भी भरसक प्रयास कर रहे हैं अपने परिसरों में क्वारंटाइन कैंप्स लगाने के अलावा उन्होंने इस संदर्व में कई कदम उठाए हैं C.A.P.F. जनता में जागरूकता पहला रहे हैं उनकी चिकित्सा टीमें भी ग्रामीन शेत्रों में कोविड-19 के बारे में जानकारी दे रही हैं उन्होंने कई स्थानों में स्ट्रैंडड वरकर्स इत्यादी को सूखा राशन और पैक्ट भोजन उपलप्त कराया है वे शोविड चेन को तोड़ने में सफल होइं गे अज तक हमने 1,771,718 स्यम्पल का टेस्ट किया है उन में से 16,564 स्यम्पल जो थे वो कल टेस्ट हुए इन 16,562 में जो इसेमर का नेटवर्क है उसमें आज के तवर पे हमारे से 146 लैब्स हैं, उन में से हमने 14,210 लोगों का सैंपल टेस्ट किया, प्राइवेट लैब्स की संख्या भी 67 है, उन में 2,354 सैंपल्स को टेस्ट किया गया है। Representative of the Health Minister, please. जैसे कि आप लोगों को अवगत है कि जिस दिन से COVID-19 ये डिजीज हम लोगों के सामने आई है, अरली एक्षिन, हम लोग प्रियम्टिव, प्रोएक्टिव और तु दे एक्स्टेंड और बिंग ओवर प्रिपेड उस पद्दिती के तहर देश में काम कर रहे हैं। हमारी एक ग्रेड़ेट अप्रोच रही है, जिसके तहट जैसे जैसे सिचुएशन देश में, देश के बाहर इमर्ज होती रही, उसी तरीके से हमारा, उससे अलाइन करते हुँ हमारा रेस्पॉंस COVID-19 के प्रती रहा है। आज देश में Government of India, स्टेट गवर्मेंट से कॉडिनेट करते हुए, राज्यों के साथ PPEs, N95 मास्क, टेस्टिंग किट्स, मेडिसिन्स, वेंटिलेटर्स और इसी तरह से रिलेटेट क्रिटिकल सप्लाई को एंशोर करे ही है। डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल्स जिनके द्वारा इंफेक्शन ना फैले और पेशेंट को प्रॉपर ट्रीट्मेंट मिल सके उसको भी स्टेट के साथ मिलकर सेंटरल गवर्मेंट इस्टूशन के साथ मिलकर बनाया जा रहा है। और अब तक कि अगर संख्या देखें तो 506 सी डेडिकेटेड हॉस्पिटल स्टेट ने हमें रिपोर्ट किये हैं गवर्मेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्मेंट ने मिला कर जिसके द्वारा करीब एक लाख प्लस बैट्स आइसोलेशन बैट्स और करीब साड़े गय प्लस राले ने इम्मुनिटी बूस्टिंग और रेस्पिरेटरी हेल्थ के लिए जो अपनी गाइडलाइन जारी की थी उसके द्वारा उन्होंने फिर कहा है जिले के इतने डीम से हैं कि आप जब डिस्टिक्ट का एक इंडिजेंसी प्लैन बनाएं तो उसमें उन गाइड करते हुए Government of India का मेजर अफ़र्ट है कि containment policy, containment action plan, contact tracing और clinical management patients का धंग से किया जाए तरीके से किया जाए और इसी के तहती इससे पहले भी AIMS में एक ट्रेनिंग ऑगनाइज की जा चुकी है एक और series of webinars जो nurses की ट्रेनिंग के लिए इस वीख हम ऑगनाइज कर रहे हैं आज मानन प्रदान मंत्री जी ने सारे states और union territories के माननिये मुखे मंत्रियों और lieutenant governors के साथ video conference करते हुए उसमें सब लोगों ने मिलकर collective अपने resolve को बताया है कि हमें किसी भी तरीके से इस महामारी से बचना है और मिलकर हम सब लोग को इसमें काम करना है अब तक कि अगर data देखें तो 642 लोग 642 people they have already recovered कल 1035 total increased case में note किया गया है और जिसके साथ ही total cases की संक्या 7447 हो चुकी है yesterday 40 deaths were recorded और जिसको मिलाएं तो total 239 deaths report हो चुकी है इसके साथ ही कल मेरे से एक प्रशन पूछा गया था कि एक particular study किया वह ICMR की study है जिसके बारे में मैंने आप से कहा था कि ICMR की ऐसी कोई study नहीं है लेकिन उस study से संबंदित वह study नहीं है मैं आप सब लोग की दृष्टी में ला रहे हैं उससे संबंदित एक analysis की थी वह analysis शायद आप उस analysis के बारे में बात कर रहे थे तो उस analysis के द्वारे में आप लोग की दृष्टी में लाना चाहूंगा जैसे हम सब को पता है 22 मार्च को हम लोग उने जंता कर्शी देश में implement किया था जिसमें देश के हर नागरिक न को कोई highlight करना चाहूंगा कि ये कोई ICMR की study नहीं है ये केवल statistical understanding है जिसके द्वारा हमें देखा कि अगर हम कोई action ना लेते हो तो शायद जिस तरह से cases बढ़ रहे थे तो 41% की growth rate से cumulative growth rate से अगर cases बढ़ते तो हम आज की तारिक में शायद 15 अपरिल तक हमारे पास 8.2 lakh cases report होते और उसी के तहट अगर हम लोग जो हमारा lockdown से पहले की इस्तिती है उसमें हमने देखा कि हमारा growth rate of cases करीब highest जो है 28.9% record हुआ तो उसके तहट शायद हमारे 1.2 lakh cases 15 अपरिल तक हम रीच कर पाएंगे और उसके comparison में देखें तो अब हम lockdown और containment measures जैसे कि इससे पहले भी बताया गया है कि हमारी twin strategy है एक तरफ हम social distancing और lockdown को promote करें और दूसी तरफ उसके साथ ही हम containment measures पे भी अपना काम करें तो उन दोनों measures को जब हमने 25 मार्च से लेना शुरू किया है तो हम लोगों ने देखा है कि cases में काफी कमी महसूस की गई है तो अगर आप आज के इस analysis को extrapolate करके समझें तो आज जब हमारे पास 7,447 cases हैं तो शायद lockdown नहीं होता और हम उसी rate of growth of cases से जूज रहे होते तो हमार यह study जस मैं आप लोगों की द्रिष्टी में तरह लाना चाहूंगा कि lockdown और containment measures बहुत important हैं ताकि हम इस battle से निबट सकें लड़ सकें इसके साथ ही मैं हमेशे आप लोगों की द्रिष्टी में लाता रहा हूं कि जो major action है वे field पे हमारे सैनानी लड़ रहे हैं district level पर, sub district level पर, हर तरह के risk को, हर तरह के infection के खत्रे को भी होते हुए भी, आज उस लड़ाई को लड़ रहे हैं, उससे संबंधित एक आप लोगों की द्रिष्टी में लाना चाहूंगा, कि जो हमारा first cluster आया था वे आगरब में आया था, और उस cluster पर कैसे जिला administration, कैसे state government, और कैसे field side पर हम अपने existing infrastructure जो की हमारा smart city का control room ता उसको इस्तिमाल किया, हमारा focus रहा active contact tracing पर, isolation of patients पर, और हमने साथ में private sector को भी involve करते हुए, medical अपनी जो capacity उसको बढ़ाया, इसके साथ ही, जब हम ये कारे कर रहे हैं, तो किसी भी तरीके से हमारे field पर, हमारे vulnerable section के लोगों को दिक करना हो, उसके लिए भी हमने food और civil supplies for needy use पर काम किया, essential supply chain को maintain किया, और यह सब कारे करते हुए, कैसे हमें citizen को involve करना है, यह भी हमारे सामने एक बहुत बड़ा challenge रहा था, जिस पर जिला administration ने काम किया, इससे पहले भी आप लोगी knowledge में आता रहा है, कि अगर कोई भी एक case पाते हैं, तो हम उस case की contact tracing करते हैं, और उस contact tracing के भाग में हम पूरा verify करते हैं, यह case कहां कहां गया, तो जैसे कि जिला administration ने जब यह पहला case उनकी दृष्टी में आया, 25 फरवरी में, तो उन्होंने उस पूरे case की contact tracing की, कि वह दिली का पहुचे, दिली से आगरा कब गए, आगरा में वो अपने घर पर रहे, यह अपनी factory में रहे, उसके लाओ किस-किस restaurant में गए, उस restaurant में किस से interact किया, तो वह एक हमारा contact बनता है, उसके तहट जिला administration ने एपी center और hot spot का identification किया, उसके बाद हर बार हम आप लोग की दिश्टी में लाते रहे हैं कि हमारा एक cluster containment plan, हमारा एक outbreak containment plan होता है, जिसके तहट district administration ने हमारी जो central team है, उसके साथ coordinate करते हुए, epicenter को identify किया, epicenter को map identify करके, कितने particular area में उस particular positive case का impact रहा, उसको map पर delineate किया गया, delineate करने के बाद उन्होंने special teams मनाई, तो जैसे उन्होंने 3 km के area को उन्होंने containment zone माना, 5 km के area को उन्होंने उसके buffer zone के तह हमारे urban primary health centers है, उनको उन्होंने utilize किया, साथ में हर particular area का उन्होंने एक micro plan बनाया, 1248 special teams बनाई गई, जिसमें की नगर निगम और healthcare staff ने मिल मिलकर जाकर घर घर पर सर्वे किया, सर्वे करके उन्होंने पूरे जितने भी population थी करीब 9.3 lakh लोगों का उन्होंने पूरा observation किया, सर to house survey किया, तो धाई हजार लोगों को ऐसा पाया गया, जिनको कफ, cold या fever के symptom से, और जिसके तहए तो उन्होंने फिर उनका sample based on sample criteria उससे से करके monitor किया, आज जब हम इस लड़ाई को लड़ रहे हैं, तो coordinated effort के पार्ट में उन्होंने अपने आगरा smart city के control room का इस्तमाल किया, ज साथ ही district administration, district police administration, सब लोग ने मिलकर lockdown और clusting के ओपर भी काम किया, जब हम यह काम कर रहे थे, तो district administration के level पर कैसे isolation facilities और कैसे medical facilities और cluster containment में काम उस पर पूरा focus किया गया, जिसके तहत public private partnership एक हमारा major component रहा, साथ में हमने critical hotspots और clusters को identify किया, और जितने भी clusters थे, उनको जैसे कि उन्होंने manage किया, while all these efforts were going on, distribution change management को manage करना भी उतना ही बड़ा एक challenge था, तो जिसके तहत उन्होंने local providers of food और medical supplies को identify किया, और distribution chain को door delivery के लिए उन्होंने coordinate कराया, साथ ही essential commodities को movement में कोई दिक्कत ना है, उसके लोग ने एफास facility का भी organization किया गया, इसके साथ ही, while यह सारे efforts चल र house है, उनका food distribution को coordination, हमारे vulnerable section जो homeless and needy है, उनका खाने से related और उनके रहने से related coordinate करना, e-commerce को promote करना, ताकि उसके द्वारा हम door delivery ले सके हैं, इसको करते हुए district administration की तरफ से technology को use करते हुए, एक self registry platform बनाया गया, एक mobile app launch की गई, जिसके थूँ वह अपना risk definition पा सकते थे, वह अपन लोगे city के बारे में बताया है, तो उसके थूँ, वह help line के थूँ बात कर सकते हैं, और साथ ही, जितने भी citizen के response आया, उनको classify किया गया, medium और high risk में, और जो भी medium और high risk cases पाए गया, उनको outbound call के द्वारा monitor भी किया गया, यह सारे कारे करते हुए, आज district में जब total हमारे 92 cases आ watch हैं, और खुशी की बात यह है कि उनमें से कोई भी case critical नहीं है, इस पूरे कारिये को करते हुए जिले ने 38 epicenter identify किये थे, जिसमें से 10 epicenter में काम करते हुए, उनको पूरी तरह से close भी कर दिया गया, जहांपर कि कोई positive case नहीं पाया गया है, कोई high risk case नहीं पाया गया है, यह समय पर public private partnership के थूँ उन्होंने 566 beds का paid quarantine centers बनाए, इसी तरीके से 3060 institutional quarantine centers for people to stay उसको free centers बनाए गए, और साथ ही जो हमारा medical staff है, वो अपने hospital के पास ही काम कर सेके, तो उनको भी उन्होंने official quarantine centers बनाके hospitals के पास रखकर उसके द्वारा services प्रोवाइड कराई हैं, आज यह समय आप की दृष्टे में इतले लाना चाहता हूँ,